Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम soil mechanics के 50 क्वेश्चन जो कि बच रहे थे आपके लिए टॉप 50 क्वेश्चन की सीरीज में पार्ट 13 में लेके आए हैं। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। तो ये क्वेश्चन जो जितने भी 50 क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आए हैं 51 से 100 तक, वो आपको मैराथन जो होगी हमारी soil mechanics की उसमें मिल जाएंगे। लेकिन हम इसको पार्ट 13 की कैटेगरी में रखेंगे टॉप एक्सपेक्टेड 50 क्वेश्चन में। तो देखिए हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है, तो soil moisture driven off by heat is called. जो हीट होती है, ताप जो होता है, उसके द्वारा जो हमारा सॉइल होता है उसमें आपको पता है कि मॉइस्चर होता है, उसको हटाया जाता है हीट के द्वारा, उसको हम क्या बोलते हैं, हाइग्रोस्कोपिक वाटर बोलते हैं। सॉरी, हाइड्रोस्कोपिक वाटर हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। सॉइल मॉइस्चर जो हटाया जाता है ताप के द्वारा, टेम्परेचर के द्वारा, हाइड्रोस्कोपिक पानी हम उसको बोलते हैं। इस क्वेश्चन को आप याद रखिए, एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब यहाँ पे देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेनिसिस एंड डिस्पर्सिंग एजेंट जो होता है उसके लिए करेक्शन जो होती है हाइड्रोमीटर एनालिसिस में वो क्या होती है। मेनिसिस एंड डिस्पर्सिंग एजेंट जो होते हैं उसके लिए करेक्शन क्या होती है हाइड्रोमीटर एनालिसिस में। यहाँ पर हमारे पास दो चीज़ें आपको देखने को मिलती है। अगर टेम्परेचर जो है 20 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है, एक बार 20 डिग्री से कम है, तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको देखने को मिलती है। इन केस यहाँ पे हमसे पूछा गया कि ग्रेटर देन होगा, ग्रेटर देन होगा तो हमारी जो करेक्शन होती है वो पॉजिटिव होती है, लेस देन होगा तो हमारी नेगेटिव करेक्शन होती है। दोनों के लिए पूछा गया तो हमारा आंसर ये वाला ऑप्शन ए ही हो जाएगा। सिंपल यहाँ पे पूछा गया है, एक वो नहीं पूछा गया है कि आपको टेम्परेचर भी दिया गया है, कुछ नहीं दिया गया है, यहाँ पे सिंपल पूछा गया है कि क्या होती है, तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों होती है। अब ये क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, compression index of soil. Compression index जो होता है सॉइल का, अगर हमारी लिक्विड लिमिट बढ़ेगी तो हमारा कंप्रेशन इंडेक्स भी बढ़ेगा। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। कंप्रेशन इंडेक्स बढ़ेगा तो हमारी लिक्विड लिमिट भी बढ़ेगी। अगला देखिए, तो if the plasticity sorry consistency index of soil sample is equal to unity it is called. Consistency index जो है सॉइल सैंपल का वो यूनिटी के बराबर है, तो उसको हम कौन सी लिमिट बोलते हैं? Liquid limit, plastic limit, shrinkage limit या फिर नन ऑफ द एबव। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। तो उसको हम प्लास्टिक लिमिट बोलते हैं। बी हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए, the field density of soil can be found by which of the following method. Field density जो होती है किसके द्वारा आप फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वो होता है सैंड रिप्लेसमेंट मेथड से तो कम कर सकते हैं। देखिए सारे ही सैंड सैंड दिए गए हैं, कंफ्यूज करने के लिए आपको कंप्रेशन कई जगह कंपैक्शन दिया गया है, कई जगह एब्जॉर्प्शन दिया गया है, तो सैंड रिप्लेसमेंट मेथड ही होता है। ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। अब देखिए सेंसिटिविटी के बारे में आपको बता ही दिया कि सेंसिटिविटी जो होती है वो नॉर्मल क्ले के लिए कितनी होती है, एक्स्ट्रा सेंसिटिविटी के लिए कितनी होती है, क्विक क्ले के लिए कितनी होती है, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका। तो नॉर्मल के लिए मैंने आपको बताया था एक से चार हमारी वैल्यू होती है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो plasticity index of soil sample is आठ पॉइंट पाँच एंड उसकी प्लास्टिक लिमिट कितनी की है, बारह पॉइंट सात दी गई है। What would be the liquid limit. तो मैंने आपको दो फॉर्मूले बताए हुए हैं फाइंड आउट करने के लिए कि अगर आपको आईपी फाइंड आउट करना है, आईपी मीन्स की प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो होता है वो फाइंड आउट करना है, या फिर डब्ल्यू एल लिक्विड लिमिट जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो लिक्विड लिमिट के लिए माइनस लगता है, इसके लिए प्लस लगता है। तो दोनों वैल्यू जो दी होती है इसको फाइंड आउट करेंगे तो प्लस लगेगा, इसको फाइंड आउट करेंगे तो माइनस लगेगा। दो हमारे पास वैल्यू दी गई है बारह पॉइंट सात माइनस आठ हम करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, और अगर इन केस बारह पॉइंट सात प्लस आठ हम करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दस पॉइंट छः हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, you are given a sample of soil containing coarse grain to determine its water content, what will you to use for this purpose. बोल रहा है कि आप, आपको एक सैंपल दिया जा रहा है सॉइल जिसने कोर्स ग्रेन जो है कंटेन, कोई इनके कोर्स ग्रेन है, तो आपको उसका वाटर कंटेंट फाइंड आउट करना है। तो आप what will you use for this purpose, आप किसको यूज करेंगे वाटर कंटेंट को फाइंड आउट करने के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो आप करेंगे ओवन ड्राइंग मेथड, क्योंकि ये बहुत ही एक्यूरेट या फिर सटीक मेथड है, एक्यूरेट है, आपको यहाँ पर एक्यूरेट रिजल्ट देखने को मिलता है, आप इसलिए यूज करते हैं। वैसे पाइक्रोमीटर भी कर सकता है, specific gravity and water content को ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्यूरेट आंसर हमारा ये होता है क्योंकि ये एक्यूरेट रिजल्ट हमें देता है। अब अगला देखिए, thixotropy of soil refer to. Thixotropy जो होती है सॉइल की वो किसको रेफर करती है, तो वो रेफर करती है gain of strength of soil with passage of time after it has been remould. Option A हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर।
अगला देखिए तो determine the liquid limit. Liquid limit हमें फाइंड आउट करनी है in the flow curve. Flow curve में the water content is plotted in. Liquid limit हमें डिटरमाइन करनी है फ्लो कर्व में, जो फ्लो कर्व होता है उसमें। तो हम जो वाटर कंटेंट होते हैं उसमें उसको किस डायरेक्शन में प्लॉट करते हैं, एक्स एक्सिस में या फिर वाई एक्सिस में या फिर ऑन एनी एक्सिस में या फिर नन ऑफ द एबव, किस एक्सिस में हम करते हैं। तो वाटर कंटेंट जो होता है उसको हम वाई एक्सिस में करते हैं। इस पॉइंट को आप याद रखिए। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि वाई एक्सिस में हम वाटर कंटेंट को इंडिकेट करते हैं, लेकिन एक्स डायरेक्शन में हम किसको करते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इसमें जो आघात आप लगाते हैं कि नंबर ऑफ ब्लो जो होते हैं वो, जैसे कि 25 नंबर ऑफ ब्लो आप लगाते हैं तो वो यहाँ पे लिखे जाते हैं कि 20 रख लिख आपने किए, 30 लिखे, 40 किए या फिर 50 किए, इतने आघात जो है वो आपने मारे हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following hydrometer correction factor is always additive in nature. Additive means कि प्लस, प्लस होता है नेचर में। कौन सा? आपको पता है कि हाइड्रोमीटर एनालिसिस जो करेक्शन फैक्टर होते हैं वो तीनों ही होते हैं, लेकिन बोल रहा है कि यहाँ पे जो एडिटिव होता है वो आपको बताना है, एडिटिव कौन सा होता है। तो एडिटिव सभी को पता है कि मेनिसिस जो होता है करेक्शन यही होता है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि which one of the following list does not possess possess plasticity. इन चारों में से प्लास्टिसिटी किसके पास नहीं होती है? तो आपको पता है कि सबसे ज़्यादा प्लास्टिसिटी जो होती है वो आपको क्ले जो होती है उसमें देखने को मिलती है। प्लास्टिसिटी जो होती है मिट्टी में होती है सबसे ज़्यादा। तो जो यहाँ पे देखिए हमारे पास बेंटोनाइट जो होता है ये एक क्ले मिनरल है, केओलिनाइट ये भी क्ले मिनरल है, फैट क्ले नाम से ही फैट क्ले बुला रहा है। तो रॉक फ्लोर पीसा हुआ पत्थर जो होता है उसमें प्लास्टिसिटी नहीं होगी। तो हमारा आंसर सी आंसर होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। तो इस पॉइंट को आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for determination of water content the soil sample is heated for a period of 24 hour temperature of. तो जब भी आपको वाटर कंटेंट जो होता है किसी भी सॉइल का वो फाइंड आउट करना है तो आप क्या करते हैं कि जो हमारे पास सैंपल होता है या फिर मिट्टी होती है उसको आप हीट करते हैं 24 घंटे के लिए कितने टेम्परेचर पर, तो वो टेम्परेचर होता है 100 से लेकर प्लस माइनस दस डिग्री सेल्सियस हमारा हो सकता है। 100 प्लस माइनस दस डिग्री सेल्सियस हमारा टेम्परेचर जो है वो होता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, तो water retain by saturated soil, water जो रिटेन किया जाता है, रोका जाता है सैचुरेटेड सॉइल के द्वारा after being centrifugal for 30 minutes by centrifugal force of 1000 times that of gravity is term as, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको क्या बोला जाता है? तो उसको हम बोलते हैं इक्विवेलेंट मॉइस्चर। इक्विवेलेंट मॉइस्चर हम उसको बोलते हैं। ए हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब अगला देखिए तो thixotropic of soil is the phenomena of, thixotropy जो होती है सॉइल का वो एक फिनोमिना होता है किसके लिए, क्या किसके लिए, क्या आपको बताना है। तो ये एक थिक्सोट्रॉपी जो होती है फिनोमिना होता है rotation of soil particle into a more stable state which occur the remoulding process, remoulding process. C हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of the natural water content minus its plastic limit to its plasticity index is called. ये क्वेश्चन मैं पीछे भी आपको बोला था कि क्या होता है, तो उसको हम लिक्विडिटी इंडेक्स बोलते हैं। लिक्विडिटी इंडेक्स जो होता है natural water content minus plastic limit to plasticity index, ये होता है। I L से हम इसको डिनोट करते हैं। लिक्विडिटी इंडेक्स जो होता है W minus W P over I P, plasticity index. इससे आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बोल रहा है कि इफ द प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो है सॉइल की वो जीरो है, प्लास्टिसिटी जो होती है जीरो है सॉइल मास की, द सॉइल इज कौन सा होगा, clay, silt, silt, clay, sand, कौन सा होगा? तो मैं आपको बता चुका हूँ कई बार कि जो प्लास्टिसिटी सबसे ज़्यादा होती है वो क्ले में होती है, क्ले, फिर उसके बाद सिल्ट, सिल्टी क्ले, फिर सैंड लास्ट में। तो ऑप्शन हमारा डी आंसर हो जाएगा। नील या फिर जीरो जो होती है वो किस में होती है, सैंड में होती है। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार डिस्कस कर चुके हैं पीछे क्वेश्चन में। तो यहाँ पर आपको पता है कि टफनेस इंडेक्स जो होता है वो क्या प्लास्टिसिटी एंड फ्लो इंडेक्स का रेशियो होता है, plasticity index and flow ratio होता है, फ्लो इंडेक्स। अब देखिए यहाँ पे Numerical पूछा गया था value of compression index for remoulded sample के लिए। कंप्रेशन इंडेक्स की वैल्यू हमें बोल रहा है कि क्या होगी अगर लिक्विड लिमिट 50% है तो। कंप्रेशन इंडेक्स जो होता है इसको सीसी से हम डिनोट करते हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है zero point two times zero seven into जो लिक्विड लिमिट होती है, लिक्विड लिमिट हमारे पास दी गई है यहाँ पर माइनस टेन परसेंट। ये एक फॉर्मूला है, ऐसा नहीं है कि मैं अपनी मर्जी से यहाँ पे बना रहा हूँ, एक फॉर्मूला है, आपको याद करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डब्ल्यू एल की जगह आपको क्या लिखना है, फिफ्टी लिखना है माइनस टेन। तो माइनस करने के बाद फोर्टी आएगा हमारे पास, तो जीरो पॉइंट दो जीरो सेवन इंटू फोर्टी जब आप करते हैं तो हमारे पास आंसर जीरो पॉइंट टू एट आता है। कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो ये इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए कई बार ये, ये क्वेश्चन जो है यूपी जेई में पूछा जा चुका है, यूपी का जो जल निगम है वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ssc je में पूछा जा चुका है, यूपी आरवीयूएनएल जेई में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कई स्टेट के जेई में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब देखिए नेक्स्ट बोल रहा है कि if a soil sample is dry beyond its shrinkage limit this sample will show. कोई सॉइल का एक सैंपल है उसको हम ड्राई सुखा रहे हैं उसकी श्रिंकेज लिमिट तक, तो आपको सैंपल क्या देगा, क्या शो करेगा? तो उसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, उसकी जो वॉल्यूम होती है उसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब अगला देखिए, in Boussegault's equation to the problem of stress distribution all the following assumption are. तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा? तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्वेश्चन में मिसिंग है, एजम्पशन आर एक्स किसी एक को छोड़कर होना था यहाँ पे, किसी को छोड़कर, तो ये एजम्पशन इसके अकॉर्डिंग सही है, ये भी सही है, लेकिन ये वाली जो है वो बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, ये नहीं होगी। इस चीज़ को आप याद रखिए। अब यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि if the liquid limit of soil is 40% and plasticity index 12% the soil जो होता है वो किस कैटेगरी में आता है, कौन सी कैटेगरी में आता है? तो हमारा आता है inorganic silt of medium compressibility. इसके ऊपर मैं आपको प्लास्टिसिटी चार्ट के ऊपर एक थोड़ी सी वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा, तो उससे आपको हो सकता है कि अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो जाए। अब अगला देखिए, all soil possess dash at liquid limit. All सभी सॉइल जो होते हैं उसके पास क्या होता है? उसके पास होती है same shear strength of small magnitude, small shear strength small magnitude पर। अब अगला देखिए, in a soil if the water content is equal to liquid limit, water content जो है लिक्विड लिमिट से बराबर है, ये दोनों क्या है, बराबर है। तो हमारे पास बोला कि कंसिस्टेंसी इंडेक्स जो होगा वो क्या होगा? कंसिस्टेंसी इंडेक्स जो होता है तो उस केस में वो जीरो होता है। ऑप्शन हमारे पास ए आंसर हो जाएगा यहाँ पर। वाटर कंटेंट जो है वो लिक्विड लिमिट जो है उसके बराबर है, तो हमारे पास जीरो होगा कंसिस्टेंसी इंडेक्स। अगला देखिए, when a water content in soil is reduced beyond the shrinkage limit the soil will be in. Water content in a soil is reduced beyond the shrinkage limit the soil will be in. Soil जो होता है वो सॉलिड स्टेट में होता है, सॉलिड स्टेट में हमारा सॉइल होता है।
नेक्स्ट वन देखिए, according to Atterberg the soil is said to be medium plastic if the plasticity index is. Plasticity index जो होता है वो बोल रहा है कि मीडियम प्लास्टिसिटी कब कहलाएगा, जब हमारी एटरबर्ग के अकॉर्डिंग सॉइल की लिमिट जो होती है वो कितनी होती है। तो उस केसेस में जो पी आई होता है वो सात से लेकर सतारह के बीच में होता है, तो हमारी जो प्लास्टिसिटी बनती है वो मीडियम प्लास्टिसिटी सॉइल बनता है। ऑप्शन हमारा बी आंसर हो जाएगा। अगर सतारह से ज़्यादा अगर प्लास्टिसिटी किस में होती है तो वो क्ले में होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है, सबसे हाई क्ले में ही आपको देखने को मिलती है प्लास्टिसिटी। अब अगला देखिए, the ratio of liquid limit to plastic limit for a soil mass is. Ratio किसका, liquid limit to plastic limit जो होती है सॉइल सैंपल की, वो क्या होता है, liquidity index, shrinkage ratio, consistency या फिर नन ऑफ द एबव। तो यहाँ पर हमारा आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि इसका आंसर क्या होगा, कि जो liquid limit to plastic index जो रेशो होता है वो किसका होता है इन तीनों को। तो आपको पता है कि तीनों तो है नहीं यहाँ पे, सिर्फ नन ऑफ एबव है, तो ये होता किसका है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अब अगला देखिए, when the consistency index of soil is equal to zero, consistency index जो है सॉइल का वो जीरो है, तो सॉइल को हम क्या कौन सा सॉइल बोलते हैं, तो वो लिक्विड लिमिट में होता है कि हमारा सॉइल जो है वो लिक्विड लिमिट में है भाई। अब अगला देखिए, when the plastic limit of soil is greater than, plastic limit जो है वो ग्रेटर देन है किससे, लिक्विड लिमिट से, तो हमारा प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो होता है वो क्या होता है, प्लास्टिक लिमिट जो है भाई ज़्यादा है लिक्विड लिमिट से, तो प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो होता है वो इक्वल टू जीरो होता है। जीरो हम रिपोर्ट करते हैं कि वो भाई जीरो ही होगा। अब देखिए नेक्स्ट बोल रहा है कि the ratio of plasticity index, plasticity index to और to the soil friction is, तो क्या होता है ratio of plasticity index to the friction, वो होता है एक्टिविटी ऑफ क्ले का रेशो होता है, उसको हम एक्टिविटी ऑफ क्ले बोलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, soil with a plasticity index is zero may be called as, क्या हम उसको बोलते हैं, एक soil with plasticity index is zero उसको हम नॉन प्लास्टिक बोलते हैं, जिसमें हमारे पास सैंड आता है। अब अगला देखिए, the plasticity index to flow index का जो रेशियो होता है उसको टफनेस इंडेक्स हम बोलते हैं। कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कमेंट कर करके दिमाग ख़राब कर रहे हैं कि सर मैराथन दो सॉइल का। अरे भाई, जब तक हमारे चैप्टर पूरे कंप्लीट नहीं होते हैं तब तक आपको मैराथन कैसे मिलेगा, कंप्लीट होंगे उसके बाद ही आपको मैराथन मिल पाएगा।
एक्चुअली थोड़ी बहुत प्रॉब्लम मुझे थी, इसलिए मैं कई दिनों से टाइप नहीं कर पा रहा हूँ, तो ये थोड़ी बहुत टाइपिंग की हुई थी तो हम उसके ऊपर ही वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि बहुत ही बुरी कंडीशन थी, पंद्रह दिन हो गए लगातार, कोई एक्सपायर हो गया था घर पर, तो इस वजह से हम वीडियो भी नहीं बना पा रहे थे आपके लिए। तो एडवांस में बना के रखी हुई थी, वही आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं एडवांस में। पाँच सात दिनों के लिए हम एडवांस में बना के रखते हैं वीडियो, जब हमें टाइम लगता है, तो इस वजह से नहीं प्रोवाइड कर सके थे। तो देखिए नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा था, water content of soil with represent the boundary between plastic state and liquid state is called, उसको हम क्या बोलते हैं? क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लिक्विड लिमिट हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। अब अगला देखिए, soil mass is said to be plastic equilibrium if, soil mass जो होता है is said to be plastic equilibrium if if it is on the verge of failure, विफल होने की कगार पर होता है, तब हम उसको प्लास्टिक इक्विलिब्रियम बोलते हैं उस सॉइल के मास को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था, liquid limit and plastic limit जो है कोहेसिव सॉइल की determined in laboratory as 40% and 20% respectively, तो plasticity index of soil will be. तो यहाँ पर जो मैंने आपको दो फॉर्मूले बताए, याद रखिए। आईपी फाइंड आउट करना है हमें तो इस केस में माइनस लगता है, लिक्विड लिमिट फाइंड आउट करनी है उस केस में प्लस लगता है। पीछे शायद मैंने आपको गलत फॉर्मूला बता दिया था, तो ये आईपी के लिए माइनस लगता है, तो यहाँ पे आप दोनों को माइनस कर देंगे तो 20% हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो flow index in soil indicate, flow index जो होता है सॉइल में वो क्या दर्शाता है? तो वो shear strength variation with water content, यही एक्सप्लेन करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, this is field method of determining rough value of water content. बोला है कि दिस इज, इन चारों में से एक बोल रहा है कि फील्ड मेथड होता है जो कि रफ वैल्यू को फाइंड आउट करता है वाटर कंटेंट की, तो वो होता है sand bath method. Sand bath method होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, plasticity chart gives a relation between, plasticity chart जो होता है वो रिलेशन बताता है किसके बीच में, तो वो plastic index and liquidity index के बीच का रिलेशन आपको बताता है। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the property of soil which enable to regain its strength. Property बोल रहा है कि सॉइल की जो कि अपनी उसी स्ट्रेंथ को रिगेन कर लेता है lost on remoulding in short time without change of moisture content, उसको हम क्या बोलते हैं? थिक्सोट्रॉपिक हम उसको बोलते हैं, थिक्सोट्रॉपिक हम उसको बोलते हैं। सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, if liquid limit is increase, liquid limit हम बढ़ा रहे हैं, then compression index of soil, compression index जो होता है वो भी बढ़ेगा, लिक्विड बढ़ेगा तो कंप्रेशन भी बढ़ेगा। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब देखिए बोल रहा है कि यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी, देखिए क्वेश्चन स्पेसिफिक ग्रेविटी तो आपको पता है कि pycnometer, water content and specific gravity जो होती है वो पाइक्नोमीटर से ही हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन तो हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं। हम एक सॉइल को प्लास्टिक इक्विलिब्रियम कब बोलते हैं, जब हमारा जो सॉइल होता है वो फेलियर की कगार पर होता है। अगला देखिए क्या बोल रहा है कि liquid limit of a soil indicate its, liquid limit जो होती है वो किसको इंडिकेट करता है। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। तो लिक्विड लिमिट जो होती है वो कंप्रेसिबिलिटी को ही शो करता है। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अगला देखिए, nuclear density gauge, nuclear density gauge can be used for all the following purpose except, किसको छोड़कर। न्यूक्लियर गेज डेंसिटी गेज जो होता है उसको हम यूज करते हैं किसको छोड़कर, स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन रीडिंग को छोड़कर इन सभी के लिए हम फाइंड आउट करते हैं। ये चीज़ आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if the sensitivity of soil is between four and eight then it will be called as. Sensitivity जो होती है सॉइल की चार से आठ के बीच में है तो उसको हम सेंसिटिव सॉइल हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, which of the following soil have more plasticity. More plasticity जो होती है सबसे ज़्यादा जो होती है क्ले में ही होती है। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, the sensitivity of soil can be determined by conducting unconfined compression. तो अनडिस्टर्ब एंड रिमोल्ड सैंपल जो होते हैं इन दोनों से ही हम डिटरमाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, swelling potential of soil is indicate by. Swelling potential जो होता है सॉइल का वो किसके द्वारा दर्शाई जाती है? स्वेलिंग पोटेंशियल जो होता है तो वो एक्टिविटी जो होती है सॉइल की उसके द्वारा ही हम उसको आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the sensitivity of soil can be defined as. Sensitivity जो होती है सॉइल की उसको डिफाइन किया जा सकता है ratio of compression index of unconfined undisturbed soil to that of soil is remolded state में, उसको उससे हम इसको डिफाइंड कर सकते हैं। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, क्ले हुज एक्टिविटी कॉफिशिएंट जो होता है मोर देन 1.2 होता है।
उसको हम कौन सी क्ले बोलते हैं? Fine clay, inactive clay, active clay, normal clay, उसको नॉर्मल हम क्ले बोलते हैं। 1.2 से कम होता है हमारा एक्टिविटी कॉफिशिएंट जो होता है क्ले का, तो उसको नॉर्मल क्ले हम बोलते हैं। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। अगर और अगर आप मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।